Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। अपने पिछले वीडियो में हमने जाना था कि according to Bloom's taxonomy learning के तीन डोमेन्स होते हैं, जो हैं कॉग्निटिव यानी ज्ञानात्मक, अफेक्टिव यानी भावात्मक एंड साइकोमोटर यानी मनोगत्यात्मक, जिसे मनोप्रेरणा और कौशलात्मक पक्ष भी कहते हैं। एजुकेशन का मेन एम होता है कि बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट किया जाए, इसलिए टीचर्स को ऑब्जेक्टिव्स इन तीनों डोमेन्स को ध्यान में रखकर सेट करने चाहिए। Cognitive Domain के बारे में हम लोग अपने पिछले वीडियो में काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। अब इस वीडियो में हम लोग Affective Domain यानी भावात्मक पक्ष के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे इमोशंस यानी भावनाओं, एटीट्यूड यानी अभिवृत्ति या रवैया, मोटिवेशन यानी अभिप्रेरणा, वैल्यूज़ यानी मूल्यों, बिलीफ्स यानी मान्यताओं एटसेट्रा से रिलेटेड है। जब हमें जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है उससे हमारी फीलिंग्स और हमारे इमोशंस भी जुड़ जाते हैं तो लर्निंग ज़्यादा अच्छे तरीके से होती है। इस डोमेन में लर्निंग के फाइव लेवल्स होते हैं, जो हैं रिसीविंग यानी अग्रहण, रिस्पॉन्डिंग यानी अनुक्रिया या प्रतिक्रिया, वैल्यूइंग यानी आंकलन या फिर इसे मूल्य निर्धारण भी कहते हैं, ऑर्गेनाइजिंग यानी व्यवस्थीकरण या संगठन, एंड कैरेक्टराइजिंग यानी चरित्रीकरण या निरूपण। Cognitive Domain की तरह ये भी हायरार्की में अरेंज्ड है, यानी लोएस्ट ऑर्डर प्रोसेस से हाईएस्ट ऑर्डर प्रोसेस की तरफ या सिंपलर फीलिंग्स से कॉम्प्लेक्स फीलिंग्स की तरफ। इस डोमेन का लोएस्ट लेवल है रिसीविंग या अग्रहण। जब कोई लर्नर रिसीविंग लेवल पर होता है तो उसका मतलब होता है कि the learner is willing to pay attention, यानी जो कुछ भी स्टूडेंट को या लर्नर जो भी है उसको पढ़ाया जा रहा है वो उसकी तरफ खुशी-खुशी अटेंशन पे कर रहा है, यानी ध्यान से सुन रहा है। And the learner respectfully listens to the teacher, यानी लर्नर टीचर की बात को रिस्पेक्टफुली सुनता है। तो ये लीस्ट कॉम्प्लेक्स या सबसे कम पेचीदा या जटिल काम है सुनना, पर इसके बिना लर्निंग नहीं हो सकती। कुछ विलिंगनेस और कुछ अटेंशन तो चाहिए ही होता है कुछ भी सीखने के लिए। Affective Domain का दूसरा लेवल है रिस्पॉन्डिंग यानी अनुक्रिया या प्रतिक्रिया। जब स्टूडेंट्स को किसी चीज़ को जानने में या सुनने में इंटरेस्ट आएगा और वो उसे ध्यान से सुनेंगे भी तो उनसे जब कोई क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो वो उसका आंसर भी दे पाएंगे, डिस्कशन होगा तो उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट भी कर पाएंगे, प्रेजेंटेशन भी देंगे। तो जब स्टूडेंट्स को जो कुछ भी सिखाया जा रहा है वो उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, जिसका मतलब है कि वो सिर्फ अटेंशन ही पे नहीं कर रहे होते हैं, बल्कि जो कुछ भी उन्हें पढ़ाया जा रहा है उसकी तरफ वो रिस्पॉन्ड भी करते हैं, उसे पढ़ने में इंटरेस्ट शो करते हैं। तब इसका मतलब होता है कि उनका बिहेवियर चेंज हो रहा है और वो अब रिस्पॉन्डिंग लेवल पर पहुंच गए हैं। तो जब क्लास में कोई स्टूडेंट उसे जो भी पढ़ाया जा रहा है उससे रिलेटेड टॉपिक पर ग्रुप डिस्कशन में पार्टिसिपेट करता है या क्वेश्चंस पूछता है या फिर आइडियाज़ देता है, तो इसका मतलब होता है कि वो रिस्पॉन्डिंग लेवल पर है Affective Domain की। थर्ड लेवल होता है वैल्यूइंग, जिसे हिंदी में आंकलन कहते हैं। वैल्यूइंग मीन्स टू अप्रिशिएट और टू चेरिश समथिंग। तो इसका मतलब होता है कि जो कुछ भी स्टूडेंट्स को बताया जा रहा है वो उसको कितनी वैल्यू दे रहे हैं और उसको कितना फॉलो कर रहे हैं अपनी लाइफ में, यानी कितना अपना रहे हैं उस वैल्यू को। फॉर इंस्टेंस, टीचर ने बच्चों को पढ़ाते टाइम बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बताई, जैसे कि we should always tell the truth, हमें हमेशा सच बोलना चाहिए, कभी बैक बाइटिंग नहीं करनी चाहिए, यानी पीठ पीछे बुराई नहीं करनी चाहिए, हमेशा अपनी फ्रेंडशिप निभानी चाहिए है और हमें हमेशा कानून का पालन करना चाहिए। तो बच्चा इन बातों को याद कर लेगा और कोशिश करेगा कि उन्हें अपनी डेली लाइफ में फॉलो करे। जैसे कि वो कोशिश करेगा कि हमेशा सच बोले, कभी बैक बाइटिंग ना करे, अपने फ्रेंड्स के साथ लॉयल रहे और हमेशा कानून का पालन करे और जो कुछ भी उसे टीचर ने सिखाया है वो सब करे। लेकिन ये बात इस बात पर डिपेंड करती है कि टीचर की बताई हुई बातों में से वो किस बात को कितनी वैल्यू दे रहा है। उसने सुना तो अटेंटिवली, जो कि रिसीविंग लेवल हुआ, फिर उसने इससे रिलेटेड टॉपिक पर डिस्कशन में भी पार्टिसिपेट किया, पर जब उसे इन वैल्यूज़ को अपनी लाइफ में फॉलो करने की बात आई तो उसने उन चीज़ों को कितनी वैल्यू दी, ये वैल्यूइंग होता है। So at this level the learners will be able to develop the topic and try to bring it to the next level. तो इस लेवल पर यानी वैल्यूइंग लेवल पर लर्नर्स जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है उसे डेवलप कर पाएंगे और उसे नेक्स्ट लेवल पर ले जा पाएंगे। अब वैल्यूइंग से आगे बढ़ते हैं तो आता है ऑर्गेनाइजिंग, यानी व्यवस्थीकरण या संयोजित करना। इस लेवल पर एक स्टूडेंट ये डिसाइड करता है कि इतनी सारी जो वैल्यू सीखी हैं उसने, उनमें से वो किसको ज़्यादा वैल्यू दे और किसको कम दे, यानी वो अपनी वैल्यूज़ को ऑर्गेनाइज या व्यवस्थित करता है। जैसे कि उसने सीखा था कि हमें हमेशा सच बोलना चाहिए, कभी बैकबाइटिंग नहीं करनी चाहिए, हमेशा फ्रेंडशिप निभानी चाहिए और हमेशा कानून का पालन करना चाहिए। अब एक दिन क्लास में एक बच्चे की बुक चोरी हो गई। बच्चों से कहा गया कि वो एक दूसरे का बैग चेक करें।
अब इस बच्चे ने देखा कि उसके बेस्ट फ्रेंड ने बुक चुराई है दूसरे बच्चे की। अब टीचर ने बच्चों से पूछा कि क्या किसी को बुक मिली किसी के बैग में? अब अगर ये बच्चा कहता है कि नहीं मिली तो झूठ होगा, जो कि बुरी बात है। पर अगर सच बोलेगा तो फ्रेंड की डांट पड़ेगी और फ्रेंड नाराज़ भी हो जाएगा उससे और उन लोगों की दोस्ती टूट जाएगी। टीचर ने तो कहा था कि फ्रेंडशिप निभानी चाहिए। तो अब उसकी वैल्यूज़ के बीच कॉन्फ्लिक्ट होगा कि वो कौन सी वैल्यू को प्रायोरिटी दे। तो अब वो यहाँ पर अपनी वैल्यूज़ को ऑर्गेनाइज करेगा कि किस वैल्यू को प्रायोरिटी दी जाए और किसे कम प्रायोरिटी दी जाए, सच बोलने को या फिर फ्रेंडशिप निभाने को। तो एक स्टूडेंट या लर्नर इस लेवल पर अपनी वैल्यूज़ को ऑर्गेनाइज या व्यवस्थित करता है प्रायोरिटी के हिसाब से। Affective Domain का हाईएस्ट लेवल होता है कैरेक्टराइजेशन, यानी निरूपण या चरित्रीकरण। At this level, the learner is able to integrate his beliefs, thoughts and attitudes. इस लेवल पर लर्नर अपने बिलीफ्स यानी विश्वासों, धारणाओं या मान्यताओं का, अपने विचारों और मूल्यों का एकीकरण कर पाता है। अब यहाँ पर वो वैल्यूज़ को पूरी तरह से इंटरनलाइज कर लेता है, यानी वो वैल्यू उसके बिहेवियर का पार्ट बन जाती है और ये उसके बिहेवियर में छलकती है और वो उससे पहचाना जाता है। जैसे कि गांधी जी अपनी स्ट्रॉन्ग वैल्यूज़ एंड कैरेक्टर के लिए जाने जाते हैं। So at this level students build abstract knowledge. तो इस लेवल पर स्टूडेंट्स अमूर्त ज्ञान का निर्माण करते हैं। तो अब आपने यहाँ देखा कि फर्स्ट लेवल होता है रिसीविंग, जो कि सुनने पर बेस्ड है। यहाँ पर लर्नर टीचर की बात को ध्यान से रिस्पेक्टफुली सुनता है। फिर सेकंड लेवल होता है रिस्पॉन्डिंग। इस लेवल पर लर्नर सिर्फ सुनता ही नहीं है बल्कि रिस्पॉन्ड भी करता है, डिस्कशन में पार्टिसिपेट करके, आइडियाज़ देकर एट्सेट्रा। तो रिस्पॉन्डिंग लेवल रिसीविंग पर ही बेस्ड है, क्योंकि जब ध्यान से सुनेगा तभी रिस्पॉन्ड भी कर पाएगा। थर्ड लेवल है वैल्यूइंग। यहाँ से एडवांस्ड लेवल स्टार्ट होता है। इस लेवल पर लर्नर जो भी टॉपिक उसे पढ़ाया जा रहा है उससे वैल्यूज़ को अटैच करता है और उस वैल्यू को अपनी लाइफ में फॉलो करने की कोशिश करता है। फोर्थ लेवल है ऑर्गेनाइजिंग। इस लेवल पर वो सीखी हुई सारी वैल्यूज़ को उनकी इम्पोर्टेंस एंड प्रायोरिटी के हिसाब से ऑर्गेनाइज करता है। और कैरेक्टराइजेशन हाईएस्ट लेवल है। इस लेवल पर वो वैल्यू उसकी लाइफ का पार्ट बन जाती है और वो इससे पहचाना जाता है।
Cognitive domain की तरह Affective Domain के लिए भी रॉबर्ट मेगर ने एक्शन वर्ड्स या वर्ब्स दिए हैं, जिनकी हेल्प से टीचर्स इस डोमेन के लिए इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव सेट कर सकते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा कि तीनों डोमेन्स के लिए इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स को बिहेवियरल टर्म्स में लिखने के लिए जो एक्शन वर्ड्स या वर्ब्स दिए हैं वो किसने दिए हैं? रॉबर्ट मेगर ने। रॉबर्ट मेगर ने डेवलप किए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले रिसीविंग या अग्रहण, जो कि लोएस्ट लेवल है इस डोमेन का, उसके लिए जो वर्ब्स दिए हुए हैं वो हैं acknowledge, ask, attentive, follow, give, listen, understand, attend and recognise etcetera. Second level है रिस्पॉन्डिंग। इसके लिए जो वर्ब्स दिए हुए हैं वो हैं answer, assist, aid, compile, conform, discuss, greet, help, perform, present and tell etcetera. Third level है वैल्यूइंग। इसके लिए वर्ब्स हैं like appreciate, cherish, treasure, demonstrate, initiate, invite, believe, join, justify, propose, respect and share. Fourth level है ऑर्गेनाइजिंग। इसके लिए compare, relate, synthesize, systematize, clarify, examine etcetera verb दिए हुए हैं। एंड फिफ्थ लेवल है कैरेक्टराइजेशन, जिसके लिए act, discriminate, display, influence, modify, perform, qualify, question, revise, serve, solve and verify etcetera verbs दिए हुए हैं। हिंदी में ये वर्ब चार्ट इस तरह से है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इन वर्ब्स की हेल्प से टीचर्स इजीली ऑब्जेक्टिव सेट कर सकते हैं अपने लेसन के, जो भी वो पढ़ाने जा रहे हैं। आई होप कि आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे ताकि आप self assessment कर सकें। आपको फाइव सेकेंड्स का टाइम देंगे आंसर करने के लिए और फिर आपको आंसर्स बता देंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the emotional aspect of behaviour is related to, व्यवहार का संवेगात्मक पक्ष इनमें से किससे संबंधित है? ए Cognitive Domain मीन्स संज्ञानात्मक पक्ष, बी Affective Domain मीन्स भावात्मक पक्ष, सी साइकोमोटर डोमेन यानी मनोप्रेरणा पक्ष या मनोसंचालित, मनोगत्यात्मक, इन नामों से इसे जाना जाता है। डी साइकोलॉजिकल डोमेन यानी मनोवैज्ञानिक पक्ष।
And the answer is very obvious. I am sure कि आप सबको आंसर पहले से ही पता होगा। So it's B, that is affective domain, यानी भावात्मक पक्ष। इमोशनल एस्पेक्ट Affective Domain से रिलेटेड है। Question number 2 is, which of the verbs can be used in the valuing level or subdomain of affective domain? कौन से एक्शन वर्ड्स और वर्ब्स यानी क्रिया का उपयोग भावात्मक पक्ष के आंकलन या मूल्य निर्धारण स्तर या उप डोमेन में किया जा सकता है? ए अप्रिशिएट यानी सराहना, बी जस्टिफाई यानी उचित सिद्ध करना, सी डेमोन्स्ट्रेट यानी प्रदर्शन करना, and D all of the above यानी सभी। And the answer is D, that is all of the above. All these verbs such as appreciate, justify, demonstrate, etc. can be used at valuing level. Question number 3 is, learning objectives set for the affective domain are intended to change the student's A. Knowledge, B. Understanding, C. Behavior and D. Skill. भावात्मक पक्ष के उद्देश्य इनमें से छात्र की किस चीज़ में परिवर्तन करने के लिए निर्धारित किए जाते हैं? ए ज्ञान, बी बोध, सी व्यवहार and D Kaushal. And the answer is C, that is students behaviour यानी व्यवहार। Question number 4 is, identify the correct order of subdomains or levels of affective domain given by Bloom, Krathwohl and Masia. Bloom, Krathwohl और मसिया के द्वारा दिए गए भावात्मक पक्ष के उपडोमेन या स्तरों के सही क्रम को पहचानें। A receiving, responding, valuing, organizing and characterizing. B receiving, organizing, valuing, responding and characterizing. C. Responding, receiving, organizing, valuing and characterizing. And D. Receiving, responding, valuing, characterizing and organizing. And the answer is A, that is receiving, responding, valuing, organizing and characterizing. Question number 5 is, Babulal looks at the science teacher and the scientist with respect and has positive outlook towards them. Which objective is this instructional objective related to?
बाबूलाल विज्ञान के अध्यापक को और वैज्ञानिकों को सम्मान की दृष्टि से देखता है और उनके संबंध में सकारात्मक सोच रखता है। इस शैक्षिक उद्देश्य का संबंध किस उद्देश्य से है? ए नॉलेज यानी ज्ञान, बी इंटरेस्ट यानी अभिरुचि, सी एटीट्यूड यानी अभिवृत्ति एंड डी स्किल यानी कौशल। And the answer is C, that is attitude यानी अभिवृत्ति। Question number 6 is, for which domain did Robert Mager develop behavioral terms to write instructional objectives? Robert Mager ने किस पक्ष के शैक्षिक उद्देश्य लिखने के लिए व्यवहारिक शब्द विकसित किए हैं? ए कॉग्निटिव यानी संज्ञानात्मक, बी अफेक्टिव यानी भावात्मक, सी साइकोमोटर यानी मनोप्रेरणा या मनोगत्यात्मक पक्ष and D all of the above. And the answer is D, that is all of the above. Robert Mager ने ही सभी डोमेन्स के लिए एक्शन वर्ब्स दिए थे। तो ये थे questions based on affective domain. I hope कि आप सबने सही आंसर्स दिए होंगे सारे क्वेश्चंस के लिए। हमने इसी टॉपिक पर इंग्लिश में भी वीडियो बनाया है। अगर आपको और भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखने हैं तो आप इंग्लिश वाले वीडियो में देख सकते हैं, क्योंकि उसमें दूसरे क्वेश्चंस पूछे हैं। उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। Next domain of learning is psychomotor domain, जिसे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। So don't miss it. Have a nice day and thanks for watching.